वन बंडल धर में जोई गर्ड शेत्र यू तो हातियों से भरा पड़ा है ऐसे वे यहां अगर ऐसा कहे तो कहना बिल्कुल गलत नहीं होगा कि यहां शेत्र पूरी तरह से हाती मैं हो गया है हाली के दिनों में लगातार हातियों की आमद और मौजुदगी देखी जा रही है अब तो दिन दहाडे हाती सड़क पर नजर आ रहे हैं और हाती को सड़क पर हल्चर करते वे भी ग्रामिनों द्वारा देखा गया है इसी कड़ी में एक आक्रमक नर्ड दंतेल हाती को आमद गाउं बिट अंतरगत 368 कमपार्टमेंट से 366 जंगल की और सड़क पार करते वे देखा गया इस दोरान बताया गया कि सड़क के दोनों छोर में आवाजाही करने वालों की भीड लग गई थी लिहाजा सुरक्षा की नजल से सड़क के दोनों छोर में कुछ देर के लिए लोग ठम गए ताकि हाती से किसी तरह की नुकसान ना हो आमागाव और अमापाली के बीच सड़क में एक दंतिल हाती को सड़क पार करते देख कुछ पल के लिए लोगों में खौफ पेदा हो गया आखिर में हाती सड़क पार कर जंगल की और चला गया उसके बाद ही लोगों ने रहत की सास ली बताय ज्वारहाई की वर्तमान में हाती शेर और दरी हडिया जंगल की और कुछ कर सकता है लिहाजा एहतियातन प्रभावित इलाके में विभाकियों से मुनादी कराय ज्वारही है यहाँ आपको बता दे की एक जुहानकरी के मुताबिक धरमजय गड़ वन मंडल में अलग-अलग जगों पर कुल नब्बे हाती विच्रण कर रहे हैं जो कही न कही हाती प्रभावित शेत्रवासियों के साथ वन विभाकियों भी चिंता की वज़े बनी हुई है